दोस्तों, इंडिया में लगभग जितने भी मोस्ट पॉपुलर credit card है सभी के बारे में हमने डिस्कस किया और ऐसे ही एक पॉपुलर credit card है जो कि है Paytm HDFC bank credit card. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे एचडीएफसी जो paytm का कार्ड है उसका क्या बेनिफिट्स है, क्या चार्जेस है और क्या आपको बेनिफिट्स मिलेगा। इसी के साथ साथ अप्लाई का पूरा प्रोसेस भी देखेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हम इस कार्ड की बेनिफिट्स की बात करें तो यहाँ पे paytm के ऊपर, paytm मॉल और मूवीज़ के ऊपर थ्री परसेंट कैशबैक देखने को मिल जाएगा। मॉल और मूवीज़ को छोड़कर अगर दूसरे किसी जगह पर आप स्पेंड करते हैं paytm के ऊपर तो टू परसेंट कैशबैक देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ अगर आप रिटेल कहीं बाहर आप शॉपिंग करते हैं, कुछ भी स्पेंडिंग करते हैं तो वन परसेंट कैशबैक देखने को मिल जाएगा। सबको बता दिया जो कैशबैक का बेनिफिट्स है three percent, two percent and one percent. Paytm के ऊपर बेसिकली जो भी आप करेंगे ना, रिचार्ज वगैरह छोड़ के कोई मूवीज या फिर कोई मॉल का जो भी कुछ सामान खरीदना है paytm मॉल के अंदर तो थ्री परसेंट कैशबैक है। रिचार्ज वगैरह के ऊपर, बिल पेमेंट के ऊपर टू परसेंट कैशबैक है अगर आप इस credit card को यूज करेंगे paytm के अंदर। अगर आप इस कार्ड को पेट्रोल पंप पर यूज करेंगे तो फ्यूल पर वन परसेंट सरचार्ज वेवर देखने को मिल जाएगा। सरचार्ज वेवर क्या होता है आप सभी को मैं ऑलरेडी बताया था, जो कि होता है अगर आप कार्ड को यूज करते हैं पेट्रोल पंप पर तो एक चार्ज काटता है credit card पर, डेबिट कार्ड पर नहीं है। तो जो भी चार्जेस है वो वेवर हो जाता है, मतलब कैशबैक के तौर पर आपको मिल जाता है। तो इसको कहा जाता है फ्यूल पर सरचार्ज वेवर, जो कि वन परसेंट आपको देखने को मिल जाएगा। इस कार्ड में आपको एक माइलस्टोन बेनिफिट देखने को मिल जाता है, जो कि है महीने में अगर आप दस हजार से ज़्यादा स्पेंडिंग करते हैं तो आपको वन परसेंट कैशबैक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे एक कैपिंग है जो कि आपको ईयरली मिलेगा बारह सौ रुपया तक cashback. H D F C bank credit card का जितने भी पार्टनर रेस्टोरेंट है, अगर आप कार्ड को स्वाइप अप करते हैं, स्पेंडिंग करते हैं, डाइन आउट में यहाँ पे स्पेंडिंग करते हैं तो अप टू ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। अगर हम इस कार्ड की चार्जेस की बात करें तो forty nine rupees plus G S T देखने को मिल जाता है, बट ये जो चार्जेस है वो एबव हो जाता है अगर आप महीने में पाँच हज़ार से ज़्यादा स्पेंडिंग करते हैं इस कार्ड को यूज़ करके, तो आपका जो forty nine rupees plus G S T है वो एबव हो जाता है। बट यहाँ पे नॉन ई एम आई ट्रांजैक्शन होना चाहिए जो पाँच हज़ार का होगा। यहाँ पे रिटेल ट्रांजैक्शन या फिर paytm के ऊपर कुछ भी कर सकते हैं। पाँच हज़ार से ज़्यादा स्पेंडिंग कर देंगे तो यहाँ पे फोर्टी नाइन रुपीज़ प्लस जो जीएसटी है आपको देना नहीं पड़ेगा, यहाँ पे एबव हो जाएगा। तो चलिए स्क्रीन पर देखते हैं इस कार्ड के लिए कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इस credit card को अप्लाई करने के लिए आपके फोन से paytm एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। अगर इंस्टॉल नहीं है तो गूगल प्ले स्टोर ओपन करेंगे, सर्च करेंगे paytm और मोबाइल नंबर देके लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद paytm एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे तो आपको मिलेगा credit card. अगर आपको नहीं मिलता है तो paytm एप्लीकेशन ओपन करने के बाद ऊपर की तरफ एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा, सर्च पर क्लिक करके आप सर्च करना है credit card. सिंपली टाइप करेंगे credit card और आपके सामने credit card का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली credit card के ऊपर क्लिक कर देंगे।
credit card के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। Paytm HDFC credit card देख पाएंगे, यहाँ पे कैशबैक का डिटेल्स भी देख पाएंगे और आप देख सकते हैं नीचे की तरफ जीरो रेनुअल फी, यहाँ पे मंथली अगर पाँच हज़ार से ज़्यादा आप स्पेंडिंग कर देते हैं तो forty nine rupees plus GST जो है यहाँ पे रेनुअल फी आपका वेव हो जाता है। इसके बाद सिंपली क्लिक करेंगे अप्लाई नाउ के ऊपर। अप्लाई नाउ के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने और एक नया इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली आपका पैन नंबर डाल देंगे। पैन नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपका नाम डाल देंगे और यहाँ पे टिक मार्क लगा के प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे तीन स्टेप है, personal details, occupation details and address details. यहाँ पे सबमिट करेंगे, दोनों में टिक मार्क लगा के सबमिट करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे, इसके बाद आपका जेंडर डाल देंगे, सिलेक्ट करेंगे जेंडर मेल फीमेल या फिर अदर। इसके बाद है ऑक्यूपेशन डिटेल्स, यहाँ पे सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड जो भी है सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे कंपनी नेम डेजिग्नेशन डाल देंगे। इसके बाद सिंपली नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने एड्रेस डिटेल्स आ जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ एड्रेस डिटेल्स डाल देंगे और यहाँ पे आपका जो भी ऑक्यूपेशन है सैलरीड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड डिटेल्स वगैरह सिलेक्ट करेंगे और सिंपली सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपके सामने और एक नया इंटरफेस खुल के आ जाएगा और यहाँ पे कंग्रेचुलेशंस दिखाई देगा और यहाँ पे आपका कार्ड के ऊपर जो भी नेम प्रिंट होगा वो भी आपको दिखाई देगा। इसके बाद नीचे की तरफ स्टार्ट माई डिजिटल वेरिफिकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने और एक नया इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जहां पे आप देख सकते हैं आपका आधार नंबर डालने का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आधार नंबर डाल देंगे और यहाँ पे जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है यहाँ पे ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के वैलिडेट करेंगे। वैलिडेट करने के बाद आपके सामने वीडियो केवाईसी का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे वीडियो केवाईसी स्टार्ट करने के लिए सिंपली क्लिक करेंगे स्टार्ट माई वीडियो वेरिफिकेशन के ऊपर और यहाँ पे तीन से पांच मिनट समय लगता है। यहाँ पे पैन कार्ड आपका ओरिजिनल आपके पास होना चाहिए और आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है स्ट्रांग होना चाहिए। यहाँ पे वीडियो केवाईसी जैसे ही कंप्लीट कर लेंगे आपके सामने ऐसा कुछ ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली यहाँ पे प्रोसीड करेंगे, व्हाइट पेन वगैरह रखना पड़ता है और फाइनली आपके सामने और एक स्टेप आ जाएगा, track your card issuance status. यहाँ पे कार्ड ऑफर और वेरिफिकेशन इन प्रोग्रेस दिखाई देगा और यहाँ पे नीचे की तरफ takes up to three to five business days दिखाई देगा और यहाँ पे जैसे अप्रूव हो जाएगा यहाँ पे कार्ड इशू कर दिया जाएगा और within seven to ten days आपके एड्रेस पर बाई पोस्ट credit card भी मिल जाएगा। इसके बाद इस कार्ड को एक्टिवेशन कर सकते हैं। एक्टिवेशन करने के बाद paytm या फिर और कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, फ्लिपकार्ट, अमेजन या फिर बाहर कहीं पे भी आप यूज कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत सारे डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों आपको दिखा दिया किस तरीके से paytm HDFC bank credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या बेनिफिट्स है, क्या चार्जेस है, डिटेल में सब कुछ आपको बता दिया। अगर इस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर इस चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।